तो साथियों आप लोगों का स्वागत है पार्ट थ्री सीरीज में और इसी के आगे कंटिन्यू करते हैं अब हम लोग KVS previous year questions की सीरीज में। यहाँ से ये वाला पार्ट बहुत इंटरेस्टिंग होंगे क्योंकि अब क्या है हमारे पास Grammar के क्वेश्चंस। अभी तक हमने वोकेबलरी को अपना स्ट्रेंथन किया, अब हम लोग Grammar के क्वेश्चंस को अपने स्ट्रेंथन करेंगे। तो आइए देखते हैं हम लोग इस सीरीज में आगे बढ़ते हैं साथियों। तो जैसे अगर हम देख रहे हैं सॉलिसिट, सॉलिसिट का मतलब हमें बताना है इसमें। तो सॉलिसिट का मतलब होता है डिमांड करना, तो जो है ठीक है, सॉरी सॉलिसिट का मतलब होता है आ, किसी किसी से मांगना, ठीक है, हाँ, बिसीच, बिसीच सॉलिसिट का मतलब होगा, ठीक है। और बिसीच मीन्स किसी से बेगिंग करते हुए मांगना, ठीक है, इस सेंस में हम कहेंगे। तो सॉलिसिट का आंसर ये हो गया, ठीक है, तो बी इसका आंसर हो गया, ठीक है। चलिए सेकंड मानते हैं हम एमिकेबल। एमिकेबल इज फ्रेंडली, हमें पता ही है एमिकेबल का मतलब फ्रेंडली होता है, ठीक है जी। सॉलिसिट का मतलब ना मैं थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूँगा, सॉलिसिट का मतलब बिसीच नहीं होगा, डिमांड ही होगा, सॉरी, क्योंकि बिसीच का मतलब मैंने चेक किया अभी, आ, थोड़ा सा बिसीच का मतलब होता है आपका किसी चीज को वो करना, बैक करते हुए मांगना, बहुत ही रिक्वेस्टिवफुल वे में मांगना, तो डिमांड ही होगा। सॉलिसिट आप जो है लीगल भाषा में बात करते हैं तो ठीक है। तो एमिकेबल की बात करें तो एमिकेबल का मतलब होता है फ्रेंडली, हमें पता ही है, ठीक है। अगर हम थर्ड क्वेश्चन में आए, देखिए थर्ड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, मैं पहले ही कह रहा हूँ। सॉरी, क्या होगा इसमें, लेस्ट का यूज करा है इन्होंने, तो जब भी लेस्ट आएगा साथियों तो क्या यूज होगा, हमें पता ही है लेस्ट अपने साथ शुड लेता है, लेकिन लेस्ट अब कौन सा शुड लेगा, शुड नॉट या शुड। अब इसमें ऑप्शंस में क्या होगा, ए होगा कि डी होगा, आप लोगों को आंसर बिना देखे बताना है। देखिए इसमें क्या होगा, शुड होगा, क्योंकि लेस्ट अपने साथ नॉट छुपा हुआ रहता है, इसमें क्या रहता है, नॉट इज हिडन, ठीक है, तो इसीलिए डी आंसर होगा। और पूरी क्लास क्या नोट कर लेगी कि लेस्ट और शुड अपने साथ पेयर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, और नॉट नहीं आता ना उसमें। देखिए अब यहाँ पर क्या है, dash my brother come give him this message. देखिए कंडीशनल सेंटेंस में एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये भी question number four very important लिख रहा हूं मैं। यदि मेरा भाई आता है तो उसे ये संदेश दे देना। यदि मेरा भाई आता है, मैं जब हम स्टार्ट में कंडीशनल लेते हैं तो कई बार हम इफ कहते हैं, ऑब्वियसली इफ तो यूज होता है, लेकिन इफ की जगह शुड भी यूज हो जाता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे बच्चे इस पर पूरी क्लास यहाँ पर ठहर जाएगी, दो मिनट का यहाँ पर स्ट्रेटेजिक पॉज लेकर आप लोग इस क्वेश्चन को वेरी इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए, रिपीट क्वेश्चन आएगा ये।
तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा साथियों? आंसर नीचे दिखाई दे रहा है, लेकिन एक्सप्लेनेशन जो बता रहा हूँ और कंडीशनल बता रहा हूँ और इसकी हिंदी बता रहा हूँ, यदि अगर स्टार्टिंग में आ जाए शुड तो वो यदि का काम करता है, तो should my brother come give him this message, ठीक है। तो ये शुड वैसे क्या काम करता है, अगर ये स्टार्टिंग में नहीं आता तो वैसे ये चाहिए का काम करता है मॉडल में, जैसे we should serve the nation, हमें देश की सेवा करनी चाहिए, उस तरह के सेंस में। फिर शैल का शुड के सेंस में भी काम करता है ये, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर ये शुड स्टार्टिंग में आ जाए तो ये कंडीशनल का काम करता है। समझ में आ रहा है ना सबको? बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है गाइस ये, ठीक है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आ गया, out of the given alternative choose the word which fits each definition. Old unmarried women, old unmarried women को हम क्या करते हैं भाई, क्या कहते हैं, सॉरी, जो है उसको हम कहते हैं स्पिंस्टर, स्पिंस्टर। अच्छा, इस बॉक्स में जो बाकी की जो एक्सप्लेनेशन है वो इंपॉर्टेंट है। स्पिंस्टर तो ओल्ड वुमेन होती है, ठीक है, आ, उसको कहते हैं। फिर वर्जिन हमें बताइए, a woman who has never had a physical relationship is called as virgin, ठीक है, क्लियर ही हो गया। फिर ये वाला वर्ड जो है शेपर्सन, शेपर्सन कंपेनियन या एस्कॉर्ट को कहते हैं। स्पेशली एस्कॉर्ट जो है हम कह सकते हैं कि मिस्ट्रेस के लिए भी यूज होता है। मिस्ट्रेस आपको पता ही है, पहले से ओल्ड कल्चर्स में, खासकर इंग्लिश में, इंग्लैंड कल्चर में मिस्ट्रेस को रखा जाता था, उसको फिर गवर्नेस भी कह देते थे, ठीक है। और मिस्ट्रेस एक नेगेटिव वे में भी यूज होता था वर्ड, कि ऐसी वुमेन जिसके साथ जो है वो मैन रहते हैं, मैन रहता है बट उसके साथ मैरिज नहीं करता, तो उसको हम मिस्ट्रेस कहते थे, ठीक है। तो उसके लिए जो है हिंदी में बहुत ही एक अजीब सा वर्ड है, तो मैं वो नहीं बोलूँगा, बट ये मैं बोलना चाहूँगा कि a type of you know women from which you establish a relationship, ठीक है। तो वो इस, अब यहाँ पर कंपेनियन तो बड़ा अच्छा सा वर्ड लग रहा है, लेकिन एस्कॉर्ट जो है एक नेगेटिव वर्ड में भी यूज होता है, ठीक है। प्रोस्टिट्यूट के सेंस में मैं ज्यादा इसको कहना चाहूँगा। और फिर maid is a woman whose job is to clean house और होटल, जिसे हम कह सकते हैं कि काम वाली जो बाई होती है उसको मेड कहते हैं, एम ए आई डी, ठीक है। ये जो है ये क्लियर हो गया सबको, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ जाते हैं साथियों इसमें। फिर नेक्स्ट हमारा आ रहा है, हमें इसमें से जो है एक वर्ड जो गलत है उसको स्पेल आउट करना है। तो एडहेरेंस जो है, एडहेरेंस की स्पेलिंग ये होती है। एडहेरेंस का मतलब होता है किसी चीज को फॉलो करना, you must adhere the rules of the community, follow करना, मतलब भी लिख लेना, इसमें लिखा नहीं है। A D H E R E N C E noun हो जाता है। विल इन और फोरकास्ट, फोरगो या ओमिशन, तो उसमें फोरकास्ट जो वर्ड है उसकी स्पेलिंग है। फोरकास्ट का मतलब तुम लोगों को पता ही है, प्रिडिक्शन करना। फोरकास्ट का सेकंड और थर्ड फॉर्म क्या होता है? फोरकास्ट वर्ड है भाई, वर्ब है सॉरी, तो फोरकास्ट का सेकंड और थर्ड फॉर्म क्या होता है?
पूरी क्लास के सामने यक्ष प्रश्न, हरक्यूलियन क्वेश्चन। तो साथ में forecast is second and third form is same. Yes, it's just like telecast, broadcast, forecast. All these words, they take the second and third form as same verbs, right? Very important. Let's move on to next question. और फोरगो, फोरगो वर्ड भी कई बार आता है, जैसे फोरगो कर देना है, जैसे आपको प्रमोशन मिलता है तो आप फोरगो कर देते हैं ताकि आपका जो है कहीं पर आपको बाहर ना जाना पड़े। तो forgo means to, means voluntarily give up, किसी चीज को जानबूझकर संज्ञानात्मक रूप से लेते हुए छोड़ देना, ठीक है। फोरगो करना, हम कहते हैं जॉब को फोरगो कर दिया, प्रमोशन फोरगो कर दिया उन्होंने, समझ में आ रहा है। टू लुक डाउन अपॉन, तो फोरगो की स्पेलिंग भी देख लो, है तो ये तो क्लियर ही है। To scorn at, look down upon मतलब किसी चीज को स्कॉर्न मतलब किसी को निंदनीय दृष्टि से देखना, क्रिटिसाइज भरी दृष्टि से देखना, ठीक है। टू पुल स्ट्रिंग्स, ये वाला आया है भाई, to pull strings. To pull strings का मतलब होता है टू मैनिपुलेट। मैनिपुलेट मीन्स किसी को अपने हिसाब से चलाना, किसी को बेवकूफ बनाना या किसी को अपने मर्जी के हिसाब से चलाना, टू पुल स्ट्रिंग्स। ये एक्चुअली पपेट से बना है, पपेट होता है ना, पपेट आपने देखा है कठपुतली, तो उसके ऊपर से स्ट्रिंग्स होते हैं जिससे वो पपेट्स की तरह चलते हैं, तो इसलिए हम लोग कहते हैं ही is like a puppet, ठीक है, कठपुतली बन गया उसके हाथ की, वो वाली बात। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ पे, चर्चा का विषय होना चाहिए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। आप यहाँ पर जो है, यहाँ पर मुझे बताइए कि क्या होना चाहिए, ठीक है, एक्सप्लेनेशन से इन्फ्लुएंस हुए बना, ठीक है। You must go to my village and see my property before you return, क्या होना चाहिए? देखिए इसका लॉजिक क्या है, यहाँ पर मॉडल अपने साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ले रहा है, यानी कि सेंटेंस हम प्रेजेंट में ही तो मानेंगे, नहीं तो मॉडल अपने साथ वर्ब की, मॉडल अगर पैसिव में बनाना हो तो मॉडल अपने साथ क्या लेता है, बी लेता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म लेता है। तो ऐसा तो है नहीं, क्वेश्चन मॉडल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, मस्ट के साथ गो है, तो यानी कि ये एक्टिव वॉइस में है, प्रेजेंट सिंपल टाइप का सेंटेंस है। दूसरी बात कि एंड के बाद फिर से वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो इससे और क्लियर होगा कि प्रेजेंट टेंस है। तो प्रेजेंट टेंस है तो यहाँ लास्ट में भैया पास्ट क्यों हो जाएगा, लॉजिक ये बताना था, इसलिए लास्ट में भी क्या होगा, ये प्रेजेंट ही होगा, बिफोर यू रिटर्न, ठीक है। तो whole sentence is in present tense, that's why ये हो गया, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पर देखिए थोड़ा इस वाले नेक्स्ट क्वेश्चन में ना। Question number twelve there is going to be election of office bearers of the cooperative society अब मेरे हिसाब से तो यहाँ पर ये इलेक्शन नहीं होगा कह रहा है, लेकिन पूरा स्पष्ट तरीके से नहीं बता रहा है। इलेक्शन के साथ एन होना चाहिए फिर। There is going to be an election of office bearers है ना? ऑफ़ द कोऑपरेटिव सोसाइटी नहीं, बाकी में तो दिक्कत नहीं है, इलेक्शन अपने साथ एन लेगा ना। सिंगुलर भी है। वॉवल साउंड है ना, इलेक्शन। समझ में आ रहा है सबको? वॉवल साउंड है और सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। सिंगुलर काउंटेबल नाउन है और वॉवल साउंड है। दोनों कंडीशन जब होंगी तो अपने साथ वो एन लेता है भाई। ठीक है। Just three minutes before the train was to reach Patna she suddenly screeched to halt हाँ ये क्वेश्चन मैंने सर्कल किया वेरी इंपॉर्टेंट है। कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है गाइस पूरी क्लास मेरे साथ। जो बुक में एक्सप्लेनेशन दिया है, मैं उससे सेटिस्फाइड नहीं हूँ। क्या आप सेटिस्फाइड हैं, मुझे बताइए। अगर आपको भी कोई कंट्रोवर्सी लगती है तो आप अपने आंसर्स को लिखिए। इवन यूट्यूब में अगर ये चैनल ये वीडियो जाएगा तो वहाँ पर भी कमेंट्स में लिखिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन प्लीज़ मुझे बताइए कि एक्सप्लेनेशन सही है या नहीं है। आप लोगों से भी खुला निमंत्रण, आइए और सीखिए। फिर मैं जो एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, हो सकता है कि आप लोग को सेटिस्फैक्शन लगे या ना लगे, मेरे हिसाब से ये आर्ग्यूमेंट इसमें है। देखो just three minutes before the train was to reach Pantra, ये पंतरा या जो भी कोई जगह का नाम मान लो, तीन मिनट ठीक जब वो ट्रेन पहुँचने वाली थी वॉज़ टू रीच तो मेरे को नहीं लगता कि वॉज़ टू रीच में कोई दिक्कत है, क्योंकि सेंटेंस पूरा पास्ट में है। जैसे हम नहीं कहते he is about to reach the train was about to reach या वॉज़ टू रीच तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो शी जो है ना, शी नहीं यूज़ होगा। एक्चुअली जो शी है, ये तो किसी महिला की बात हो गई, लेकिन यहाँ पर ये सब्जेक्ट इसका ट्रेन ही होना चाहिए, और जब ट्रेन इसका सब्जेक्ट होना चाहिए तो ट्रेन के लिए आप she use नहीं करोगे, ट्रेन के लिए आप क्या यूज़ करोगे, इट. वो कह रहा है कि तीन मिनट पहले जब वो ट्रेन पंतरा पहुँचने वाली थी या पटना कुछ भी कह लो, वहाँ ठीक तीन, उससे तीन मिनट पहले ट्रेन जो है किसी ने चेन को खींच दिया। स्क्रीज्ड मीन्स ज़ोर से, जैसे ट्रेन की आवाज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं आप, इसको किसी महिला के लिए यूज़ नहीं करेंगे इस वर्ड को। स्क्रीज्ड मीन्स आप समझते हैं साउंड होती है जब ट्रेन कोई चेन को पुल अप कर देता है। स्क्रीज टू अ हॉल्ट। तो जैसे ही ट्रेन तीन मिनट पहले पटना से तीन मिनट पहले पहुँचने वाली थी, उसको रोका गया। It suddenly या उसको रोका गया नहीं, वो सडनली रुक गई। ट्रेन जैसे ही पहुँचने वाली थी पंद्रह तीन मिनट पहले से, उससे तीन मिनट पहले ट्रेन अचानक से रुक गई। एक्सप्लेनेशन सेटिस्फेक्शन लग रहा है आपको?
ट्रेन के लिए आपने इट दे दिया तो ज़्यादा जो अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है मुझे शी की जगह इट होना चाहिए, क्योंकि इट जो है आप ट्रेन के लिए यूज़ करेंगे तो शी नहीं यूज़ करेंगे, आप वहाँ इट करेंगे। और ये जो फ्रेज है ये ट्रेन के लिए यूज़ होना चाहिए। नहीं देखिए पर्सोनिफिकेशन गीता जी वो बहुत ज़्यादा वो हो जाएगा। हाँ वो फिर पोइटिक की बात नहीं कर रहा। जी नॉन लिविंग को आप लिविंग नहीं देते ना कभी भी। नॉन लिविंग को लिविंग देते हैं सॉरी पर्सोनिफिकेशन में बट आप पर्सोनिफिकेशन का यूज़ नहीं करेंगे, है ना इसमें। और वैसे भी इसमें कुछ ना कुछ तो एरर इसने पूछा ही है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से जो है हम्म, मेरे हिसाब से इसमें जो है ये एरर ऑफ़ सब्जेक्ट है सब्जेक्ट आइडेंटिफिकेशन था। शी यहाँ पर कोई सब्जेक्ट ही नहीं है, उसने क्रिएट का डाउट क्रिएट करने के लिए डाला है। ट्रेन यहाँ पर सब्जेक्ट और ट्रेन के लिए वो दोबारा से यूज़ करेगा तो इट यूज़ करेगा क्योंकि ट्रेन एक नॉन लिविंग थिंग है। ठीक है तो इससे ज़्यादा इस क्वेश्चन में नहीं है कुछ, है ना? और वॉज़ टू रीच मेरे हिसाब से सही है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। डिस्काउंट के लिए हमें फटाफट बताना है अपोजिट तो डिस्काउंट का जो अपोजिट है वो क्या होगा? ऑफ़ कोर्स प्रॉफिट हो जाएगा। ठीक है, प्रॉफिट हो जाएगा डिस्काउंट का अपोजिट। ठीक है, मेरे को तो नहीं लग रहा कि प्रॉफिट भी इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए, बट फिर भी डिस्काउंट का जो अपोजिट होगा प्रॉफिट होना चाहिए गिवन ऑप्शंस में से। ठीक है, एनफ तो एनफ मीन सफिशिएंट होता है, तो एनफ का जो अपोजिट है वो क्या हो जाएगा? एनफ का अपोजिट हो जाएगा इनएडिक्वेट, अपर्याप्त। ठीक है, उसके बाद फटाफट नेक्स्ट आ जाते हैं। ये वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है 2018 टीजीटी 2018 पूरी क्लास मेरे साथ, फटाफट। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इसमें क्या है कि कंडीशनल का यूज़ किया इन्होंने। तो if I had not told you you will not known the truth. देखो पास्ट परफेक्ट जब भी लगता है तो पास्ट परफेक्ट अपने साथ would have plus V three लेता है। मैंने कंडीशनल के केसेस आपको पहले वीडियोस में भी बताए हैं। तो पास्ट परफेक्ट अपने साथ would have plus V three लेता है तो वुड नॉट हैव नोन, तो उसका जो अप्रोप्रिएट केस थ्री वाला यूज़ होगा इसमें, तो डी इसका आंसर होगा। यदि मैंने तुम्हें सच नहीं बताया होता तो तुम्हें जो है, या यदि मैंने तुम्हें नहीं बताया होता तो तुम्हें सच नहीं पता चलता। ठीक है, तो ये डी इसका आंसर है, कंडीशनल का सिंपल सा रूल लगा है इसमें। ठीक हो गया, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं guys. Be bound up with, to be bound up with means to tied for something, to be overwhelmed, to be busy और टू बी अनइन्वॉल्व। तो इसका आंसर होगा टू बी वेरी बिजी। ठीक है, किसी चीज से बांधना नहीं है, ओवरवेलम नहीं करना है, to be very busy. Overwhelm मतलब किसी चीज की ज्यादा मात्रा हो जाना, लेकिन यहाँ पर बिजी के सेंस में कह रहा है to be bound up with. ठीक है, एविक्टेड, एविक्टेड का मतलब बताना था आपको, a number of tenants have been evicted. Evicted का मतलब होता है थ्रोन आउट। देखो एक होता है सेंट आउट, एक होता है थ्रोन आउट, दोनों में देखना डिफरेंस कितना प्यारा सा है।
सेंट आउट मतलब होता है किसी को भेजना, सेंट आउट, और एविक्टेड मीन्स बाहर फेंकना या बाहर करना। तो जब वो जो किराएदार हैं उनके लिए आप क्या यूज करेंगे, फोर्सफुली जब आप किसी को बाहर फेंकते हैं या बाहर करते हैं घर से, तो उसके लिए आप इविक्ट यूज करते हैं, E V I C T E D, ठीक है। तो इसके बाद ये वाला क्वेश्चन आया है, Jim came yesterday, I do not know whether he dash today. तो अब जो है इसमें जो गिवन ऑप्शन है टुडे की बात कर रहा है तो केम तो होगा नहीं, will be coming, will have come तो नहीं होगा, फ्यूचर की, फ्यूचर परफेक्ट की बात नहीं है, शैल कम या विल बी कमिंग। तो अब यहाँ पर क्या होना चाहिए, I do not know whether he will be coming today या I do not know whether he shall come today. क्योंकि यहाँ पर उसने डू नॉट नो लगाया है, ध्यान से देखना, डू नॉट नो अनिश्चित का भाव है, अनसर्टेनिटी का भाव है, फ्यूचर भी है और अनसर्टेनिटी का भाव है। स्पोकन इंग्लिश में तो विल बी कमिंग चल जाएगा, but according to grammar rule uncertainty future you will use present future simple. I shall, I don't know whether he shall come today, ठीक है। अब आई और वी के साथ ही शैल लगाते हैं, आप आर्ग्यू कर सकते हैं, बट यहाँ पर फ्यूचर के लिए और कोई बेस्ट ऑप्शन ही नहीं है, कमिंग नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। तो आंसर जो है ना डी होगा, डी। समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि डू नॉट नो से अनसर्टेनिटी और फ्यूचर दोनों की बात एक तरीके से हो गई है। अनसर्टेनिटी के लिए आप फ्यूचर सिंपल का ही यूज करेंगे, ठीक है, इससे ज्यादा इसमें कुछ नहीं है। इसके बाद फिर आ, ये वाला क्वेश्चन बहुत प्यारा है, George was laid to rest, laid to a rest beside his parent. तो लेड टू अ रेस्ट नहीं होगा, ठीक है, laid to rest, actually lay की जो सेकंड फॉर्म, ले मीन्स यहाँ पर है उसको बरी करना है, तो ले की सेकंड फॉर्म लेड और लेड ना, सेकंड में मुझे डाउट है लेन होता है, आप चेक कर लेना, लेड थर्ड ये तो कंफर्म है क्योंकि यहाँ पर वॉज लगाया तो उसको जॉर्ज को भी अपने माता पिता के साथ ही दफनाया गया, तो लेड टू रेस्ट आप इसको बोलेंगे, तो यहाँ पर दफनाना बरी के सेंस में आएगा, बी यू आर वाई बरी, ठीक है, तो इसलिए आप यहाँ पर लेट करेंगे जी। फो, अच्छा फोर्सफुली में ही के साथ शायद लग जाता है जी, ठीक है, तो लेट टू रेस्ट हो गया है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइस फटाफट। The training program, the training program takes a form of series of workshop for the LCDs, LDCs and UDCs. हाँ क्या होगा?
The training program takes form of, अरे भाई यहाँ पर टेक्निकल वर्ड आ गया द, द अगर यहाँ पर पहले आ गया है तो आप यहाँ पर अ नहीं लेंगे। स्पेसिफिक ट्रेनिंग प्रोग्राम की बात कर रहा है वो, किसी एक स्पेसिफिक ट्रेनिंग प्रोग्राम की, तो आपको यहाँ पर भी द लगाना पड़ेगा, टेक्स द फॉर्म ऑफ। अगर यहाँ पर वो जनरल ट्रेनिंग प्रोग्राम कह रहा है कि ट्रेनिंग प्रोग्राम जनरली जितने भी होते हैं वो वर्कशॉप्स होती हैं उनमें, तब वहाँ पर वो अ लेता, क्योंकि उसने द लिया है तो यहाँ पर वो आ नहीं ले सकता। इसका सिंपल सा लॉजिक, इतना बहुत ही बारीक सा पॉइंट है ये, ठीक है। तो उसने यहाँ पर तो लॉजिक दे दिया, मगर इसके पीछे का लॉजिक नहीं दिया कि भैया आ क्यों नहीं आएगा। आ इसलिए नहीं आएगा क्योंकि पहले भी आ नहीं आया है, द आया है। Is it satisfactory for you all? Logically समझ में आ गया सबको? कोई एक विशेष ट्रेनिंग प्रोग्राम की बात कर रहा है वो, ठीक है। और उस हिसाब से फिर आप ये भी कह सकते हैं कि, आम, कि यहाँ पर सर यहाँ भी आया है तो फिर अब दो जगह आ गया, तो फिर आप यहाँ पर मतलब उस हिसाब से तो फिर आप यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि सर आ यहाँ आना चाहिए क्योंकि यहाँ भी आ है और यहाँ भी, तो दो जगह एरर नहीं होना चाहिए। उस हिसाब से आप यहाँ पर आ कर दें तो ज़्यादा बेटर होगा मेरे हिसाब से ना। A training program takes a form of a series of workshops, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, तो मेरे हिसाब से ज़्यादा अप्रोप्रिएट अब ये लग रहा है। जी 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 गीता जी, तो मैं वही आपके आंसर का लॉजिक बता रहा हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पर दो जगह आ गया तो फिर उसी लिए द से पहले आ लगाना ठीक है। देखो सारे बच्चे देख लो, एक्चुअली इसमें इस क्वेश्चन में जो मैं बता रहा था कि यहाँ पर मैंने ये बताया ना कि द लगाया तो इसके लिए यहाँ पर भी आ नहीं आएगा, द आएगा, लेकिन मैं अपने आप को करेक्ट कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या था, यहाँ पर आ है और यहाँ पर भी आ है, इन दोनों से पहले आ है, तो ये तो क्लियर हो गया कि दो चीजों में एरर नहीं हो सकता, बी और सी दोनों में एरर होगा क्या? नहीं होगा। तो जब इन दोनों में एरर नहीं हो सकता, दो में एक साथ एरर नहीं होगा, तब हम इन दोनों के अकॉर्डिंग इसको चेंज कर लेंगे, यानी कि हम द की जगह यहाँ पर अ ट्रेनिंग कर देंगे। तो एरर एग्जैक्टली जो है इसमें जो दिया है उसमें फॉर्म ऑफ में नहीं है, अ उससे पहले में एरर नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से। अब अब क्या होना चाहिए, द की जगह अ होना चाहिए। इन दोनों की वजह से इसको चेंज कर दिया हमने। हम पहले इसकी वजह से इसको चेंज कर रहे थे, ए पार्ट की वजह से बी को कर रहे थे, अब बी और सी एक जैसे हो गए तो बी और सी की वजह से हम ए को चेंज कर देंगे। अब क्लियर? ठीक है।
चलो। अब फटाफट आगे बढ़ते हैं साथियों, जैसे हुडलम, ये वर्ड कई बार आया है, हुडलम गैंगस्टर को कहते हैं, नोट कर लेना कि वीएस में ये वर्ड आएगा। और इसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं वायलेंट क्रिमिनल, एक हिंसक जिसे हम कह सकते हैं कि, या खूंखार जिसे कह सकते हैं गुंडा, उसके लिए हुडलम यूज करते हैं, ठीक है। डस्की तो अपोजिट देना हमें, डस्की का अपोजिट हो जाता है ब्राइट, डस्की का मतलब धुंधला या जैसे साँझ का वक्त कहते हैं, डॉन एंड डस्क, ठीक है। तो ब्राइट मीन्स उजाला। फैलिबल कई बार आया है, फैलिबल मीन्स जो गलतियाँ करता है, ठीक है। तो जैसे तो apt to make mistakes और गो रॉन्ग हम कहते हैं ह्यूमन बीइंग्स आर फैलिबल, मतलब वो मानवीय स्वभाव जो है गल, गलतियों का पुतला है, तो कहीं ना कहीं फैलिबल। इनफैलिबल का मतलब होता है जो कभी गलती नहीं करता, ठीक है। और फिर उसके बाद हम लोग कहते हैं कि लास्ट क्वेश्चन देखते हैं सीरीज का कि I do not bother much about money, I dash about it all my life. देखो पहला सेंटेंस उसने दिया और प्रेजेंट में दिया है। अब प्रेजेंट में उसने अपनी बात कह दी कि मैं पैसे के बारे में ज़्यादा नहीं सोचता हूँ, मैंने पैसे के बारे में कभी सोचा नहीं है आज तक, नहीं सोचता हूँ, तो पहला प्रेजेंट सिंपल। दूसरा जो पार्ट है वो प्रेजेंट परफेक्ट में बोलेगा क्योंकि पहला पार्ट प्रेजेंट सिंपल है, तो इसीलिए आप इसको प्रेजेंट परफेक्ट बनाएँगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लॉजिक क्या है कि पहले ही उसने प्रेजेंट सिंपल का एक सेंटेंस दे दिया है, तो जब वो प्रेजेंट सिंपल के बाद दूसरी बात अपनी करेगा उस सेंटेंस को, तो फिर वो बताएगा कि मैंने आज तक कभी इसकी कोई चिंता नहीं करी है। तो इसीलिए क्या हो जाएगा, I have never bothered about it all my life. और दूसरी बात है ऑल, हो, हो, सबसे पूरी क्लास यहाँ पर होल होल क्लास यहाँ पर ऑल को अंडरलाइन करेगी। ऑल हमेशा जब भी आता है तो आपका क्या होता है, परफेक्ट। परफेक्ट का मतलब कंप्लीशन का सेंस, यानी पूरे जीवन भर मैंने कभी इस बात की चिंता नहीं करी, ठीक है ना। काफी हद तक ये बात मुझ पर भी लागू होती है साथियों। तो इस खूबसूरत सी बात के साथ मैं आप लोगों से विदा लूँगा। Thank you so much. आज का हमने पाँच या छह पेपर जो हैं कर डाले हैं ताबड़तोड़ तरीके से। कुछ यूँ ही हम लोग का सिलसिला चलता रहेगा आगे भी, ठीक है। मिलता हूँ आपसे फिर अगले लेक्चर में पूरे जोश और खरोश के साथ। Thank you so much and thank you so much. Enjoy your weekend. Thank you.